नमस्कार मेरे पशुपालक साथियों, आज एक और छोटा सा जानकारी वाला वीडियो आप भाइयों के लिए लेके आए हैं। और ये वीडियो है, देखो जी, नकली दूध पे तो आप हर वीडियो में बात करते रहते हैं, नकली दूध से बचो, नकली दूध से बचो, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी प्रोडक्ट हैं जो दूध से बनते हैं और वो आप जहर ही खा रहे हैं। जैसे हम पनीर की बात करें तो पनीर अगर अच्छे पनीर की क्वालिटी की बात करें तो 500-600 रुपये किलो जो पनीर हमें है मिलता है, लेकिन बाज़ार में जब हम लेने जाते हैं तो डेढ़ सौ, दो सौ रुपये किलो भी, 150 से 200 रुपये किलो, ढाई सौ रुपये किलो, दो सौ पचास रुपये किलो हमें मिल जाता है। तो वो सारा जो है ड्रामा चल रहा है, नकली चल रहा है। तो जितने भी पशुपालक साथी हैं ये वीडियो देख रहे हैं तो असली जो दुकानदार ऐसे भी बहुत सारे हैं जो अच्छी क्वालिटी की मिठाइयाँ भी तैयार करते हैं, अच्छी क्वालिटी का पनीर भी तैयार करते हैं। बहुत सारे किसानों के ऐसे आउटलेट हैं, छोटे-छोटे किसान आजकल इतने अवेयर हो चुके हैं कि जो घर में 20-30 पशु रखता है वो अपनी शहर में दुकान खोले बैठा है, वो आप जो भाई हैं उनको पनीर प्रोवाइड करवा रहे हैं, दही प्रोवाइड करवा रहे हैं, लस्सी, घी, दूध सारा कुछ वो प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो जितने भी भाई ये वीडियो देख रहे हैं वो इस बात का ध्यान दे कि जो नकली दूध से बनने वाला सामान मार्केट में चल रहा है आप उससे बचो। और जो अपने छोटे किसान भाई हैं या बड़ी डेयरी वाले भी बहुत सारे ऐसे भाई हैं जिनके पास एक एक दो दो हज़ार एनिमल हैं और वो अच्छा काम करते हैं और अच्छे उनके प्रोडक्ट हैं, अपने फार्म का ही दूध वो अपने प्रोडक्ट बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो सोर्स जो है, जितने भी भाई हैं जो भी आप ये वीडियो देख रहे हैं, डायरेक्ट किसानों के यहाँ से जुड़ो, उनके यहाँ से दूध लो, उन्हीं को बोलो कि जी हमें घी तैयार करके दो, उन्हीं को बोलो कि जी हमें पनीर भी आप दो, लस्सी भी आप दो, सारा कुछ आप तैयार करके दो ताकि आपका सेहत के साथ जो है खिलवाड़ ना हो। सरकार को ये चाहिए कि जो भी ये चीज़ें नकली बनाते हैं, पनीर तो हम देखते हैं और जैसे खोया है वो देखते हैं कि दीपावली के टाइम या त्योहारों के टाइम इतना ज़्यादा भरपूर मात्रा में जो है आज हमें देखने को मिलता है कि डेली खबर अखबार भरे रहते हैं, सोशल मीडिया पे न्यूज़ भरी पड़ी रहती है कि बहुत सारे जगह छापे मारे जा रहे हैं और नकली ये चीज़ें मिल रही हैं। तो जितने भाई हैं देखो जी, दूध से बड़ा आहार, अगर संपूर्ण संपूर्ण आहार की आप बात करें तो वो दूध है। अगर आप अनाज भी छोड़ दोगे तो दूध एक ऐसा प्रोडक्ट है जो आपकी सेहत को बढ़िया रखेगा, सारा कुछ सही रखेगा। तो आप वो भरपूर मात्रा में खाओ पियो दूध बढ़िया और अच्छी जगह से ही जो है सारा कुछ आप सामान वगैरह जो है वो अच्छी जगह से ही ख़रीदो, डायरेक्ट किसानों के यहाँ से ख़रीदो। एक दो मिनट और लेके मैं आप जो पशुपालक साथी हैं उनको बताना चाहूँगा, जो पशुपालक साथी नया डेयरी फार्म कर रहे हैं या पुराना करना चाह रहे हैं, आज इस चीज़ का बड़ा क्रेज है कि आप अपना आउटलेट खोलें, चाहे जो रोड पे साथ लगती ज़मीन आपकी वहाँ खोलें, चाहे शहर में खोलें, बीस पशुओं की जगह दस रखें, सौ की जगह पचास रखें, लेकिन अपना छोटा आउटलेट ज़रूर खोलें। वहाँ जो भी आप बना सकते हैं, अगर आप दूध भी बेच सकते हैं अकेला तो दूध भी आप ऐसी जगह जाके बैठ बैठो जहाँ डायरेक्ट कस्टमर आपसे दूध ले सके। प्योर काम करो, कोई भी उसमें मिलावट पानी की या कुछ भी अडल्ट्रेशन उसमें ना करो। बिल्कुल असली चीज़ आप जो भाई दूध पीने वाले हैं, जो भी सामान लेने वाले हैं, उनको अच्छी चीज़ दो। और पशुपालक साथी अपना आउटलेट ज़रूर खोलें, अपने पैरों पे मजबूत बने। बीच के जो बीच की जो कड़ियाँ हैं, जैसे कि फैट फैट पे लेने वाली बहुत सारी कंपनियाँ फैट पे दूध लेती हैं, बहुत सारे दूध वाले घूमते रहते हैं, उन सारी चीज़ों को छोड़ो जी। आप, आपका दूध अगर आप पचास रुपये किलो बेचते हो तो वो सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ रुपये किलो तक भी जो है जा सकता है। तो जितने भी भाई इस सेक्टर में से जुड़ना चाहते हैं या जुड़े हुए हैं, वो अपने आउटलेट पे, अपनी दुकान पे काम करो। एक आदमी रख के वहाँ आप कर सकते हो, खुद कर सकते हो। ज़रूर इस टॉपिक पे आप ध्यान दो, तभी आपकी डेयरी बेनिफिट बेनिफिट उसको वो कुछ आपको कमा के देगी, बेनिफिट करके देगी। अगर पैसा नहीं कमाओगे तो इस धंधे से आप दूर हो जाओगे। और बीच की जो कड़ियाँ हैं, जो जो कुछ भी जिसको आप दूध डायरेक्ट, मैं तो कहूँगा दूध या दूध से बने हुए प्रोडक्ट आप डायरेक्ट अपने जो भाई हैं, जो कस्टमर हैं, उनको दो, ताकि बीच की जो कड़ियाँ हैं, जो पैसे कमाती हैं, कोई दस कमा रहा है, कोई बीस कमा रहा है, कोई तीस कमा रहा है, वो बीच से हटा दो और डायरेक्ट आप जुड़ो। ये बात ज़रूर कहना चाहूँगा। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो सारे भाई लाइक ठोक दो, चैनल सब्सक्राइब कर लो और हमारे पेज को फॉलो कर लो। राम राम, नमस्कार, सत श्री अकाल।